Hello friends, Zayka with Ankita में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आज हम बनाने जा रहे हैं चावल के आटे की एकदम नई recipe rice ball. ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स में, मॉर्निंग breakfast में एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। rice ball बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक पैन गरम कर लिया है। इसके अंदर 2.5 कप पानी ऐड करेंगे। आप जिस बर्तन से भी मेज़र कर रहे हैं आप उस बर्तन को ध्यान रखिएगा। मैंने यहाँ 1 कप चावल के आटे के लिए 2.5 कप पानी लिया है। आप इस रेशियो के हिसाब से अगर आप 1 कटोरी चावल का आटा ले रहे हैं तो आपको 2.5 कटोरी पानी लेना होगा। अब इसमें मैंने स्वाद के अनुसार नमक डाल दिया है, 1 छोटे चम्मच तेल डाल दिया है। सभी को मिला करके अच्छे से उबाल आने तक के लिए गर्म कर लेंगे। हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है। आप देख सकते हैं कि बर्तन के नीचे में आपको बुलबुले नज़र आना शुरू हो गया है। अब हम यहाँ पे हमारे जो चावल है वो ऐड कर देंगे। यहाँ पे मैंने 1 कटोरी ही चावल का आटा लिया है। चावल के आटे डालने के बाद हमें जल्दी जल्दी इसमें चम्मच चलाना होगा, जिससे चावल के जो आटे हैं उसमें लम्स ना पड़े। आप देख सकते हैं ये 2 मिनट के अंदर ही गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। इस समय बर्तन बहुत ज़्यादा गर्म होता है तो आप सावधानी से इसमें चम्मच चलाएं। थोड़ा देर ही इसे चम्मच चलाना है। जैसे ही आप चावल का आटा डालेंगे वैसे आपको 2 मिनट के अंदर ही गैस को बंद कर देना है। गैस बंद करने के बाद इसमें अच्छे से आपको चावल में चम्मच चला लेना है। आप चाहें तो इसे प्लेटफॉर्म में रखकर भी अलग से चम्मच चला सकते हैं। हमें जो चावल का आटा है उसे एकदम Soft होते तक के लिए अच्छे से फेंट लेना है। जब हमारे गरम गरम ही चावल के आटे रहेंगे तभी हमको बॉल्स बनाना शुरू करना है। बॉल्स को रखने के लिए मैंने एक प्लेट लिया है, उसे अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब हाथ में भी थोड़ा सा तेल लगा करके ग्रीस कर लेंगे। rice ball बनाने के लिए अब हम चावल को जो फेंट करके रखे हैं उसके छोटे छोटे टुकड़े लेंगे। उसके बाद हम उसे बॉल का शेप देना शुरू कर देंगे। इसे बनाना बहुत आसान है। जो हमने आटे का थोड़ा सा टुकड़ा लिया है उसे दोनों हथेलियों के बीच में रखेंगे और इसे आटे की लोई जैसे गोल करना शुरू कर देंगे। आप अपने अकॉर्डिंग साइज़ को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मैंने सभी rice ball बना करके रेडी कर लिया है। ये दिखने में एकदम रसगुल्ले जैसे दिख रहे हैं। तो चलिए अब हम इसे फ्राई कर लेते हैं। इसे फ्राई करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैंने एक पैन गरम कर लिया है। अब उसमें 1 बड़े चम्मच तेल ऐड करेंगे। मैं जो आज rice ball की recipe बता रही हूँ ये बहुत ही कम तेल मसालों के साथ बन करके रेडी होती है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी recipe है। झटपट बन करके तैयार हो जाती है और इसे बच्चे बहुत एंजॉय करते हैं। तो आप भी ये रेसिपी अपने घर पर बना के एंजॉय करें। इसमें तड़का लगाने के लिए मैंने यहाँ पे एक हरी मिर्च को बारीक काट लिया, थोड़े से करी पत्ते लिए हैं, थोड़ी सी धनिया पत्ती ली है, जीरा, सरसों और 1 छोटा चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पर 1 छोटे चम्मच राई, 1 छोटे चम्मच जीरा, 1 छोटे चम्मच वाइट तिल, आप चाहें तो ब्लैक तिल भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक छोटी मिर्च को बारीक काट लिया है, उसे ऐड कर देंगे। साथ में ही करी पत्ता ऐड करेंगे। मेरे पास जो करी पत्ते थे उसका साइज़ थोड़ा बड़ा था तो मैंने उसे चॉप कर लिया है। आप चाहें तो ऐसे भी इसे डाल सकते हैं। सभी को मिला करके 2 से 3 मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा तड़का बनकर के पूरी तरह से रेडी हो चुका है। अब हमने जो rice ball बनाए हैं उसे इसमें ऐड कर देंगे। हमारे जो rice ball है वो एक दूसरे से बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे। आप स्टिक से बनाएंगे तो ये बिल्कुल आसानी से अब फ्राई हो जाएंगे। 2 से 3 मिनट के लिए इसे फ्राई करना है। आप चाहें तो इसमें चम्मच चला सकते हैं या मेरे जैसे कढ़ाई को राउंड शेप में घुमा सकते हैं। इससे जो भी हमारे तड़के हैं वो rice ball में अच्छे से लग जाएंगे। आप अगर चम्मच चला रहे हैं तो थोड़ा सावधानी से करिएगा, क्योंकि हमारे जो rice ball है वो काफ़ी Soft होते हैं। अगर आप हार्ड चम्मच चलाएंगे तो वो बीच से टूट जाएंगे। अगर आपको लगता है कि आपने जो rice ball बनाया है उसमें नमक थोड़ा सा कम है तो आप इस स्टेज में थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे अलग से कोई भी नमक नहीं डाला है। हमारा जो rice ball है वो बन करके तैयार हो चुका है। ऊपर से थोड़ा सा धनिया पत्ती के साथ गार्निशिंग करेंगे। हमारे rice ball बन करके तैयार हो गए हैं। अब गैस हम ऑफ कर देंगे और गर्मा गर्म इसे एंजॉय करेंगे। आप इसे ग्रीन चिली चटनी के साथ एंजॉय कर सकते हैं। हरी चटनी की रेसिपी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी क्विक breakfast बनाने की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching.